कभी आपने एक टीम का तीन कप्तान सुना है? नहीं सुना है ना? इस वीडियो में आपको tamil thalaivas के बारे में बताने वाला हूँ, because tamil thalaivas की टीम ने तीन कप्तान अनाउंस किए हैं pro kabaddi season 10 के लिए। एंड साथ ही साथ Joginder Narwal जो ऑक्शन के दिन रिटायर हो चुके थे pro kabaddi लीग से, वो pro kabaddi में वापस आ चुके हैं। इस वीडियो में आपको टॉप फाइव अपडेट्स बताने वाला हूँ जो यहाँ पे pro kabaddi season 10 के रिगार्डिंग निकल के आया है। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो के एंड तक बने रहिए। पहले अपडेट से शुरुआत करते हैं तो सबसे पहला update bengal warriors, UP yoddhas and patna pirates के टीम से निकल के आ रहा है, because ये तीन टीम्स अहमदाबाद पहुंच चुकी है pro kabaddi season 10 के लिए। कल ही के दिन बंगाल एंड यूपी की टीम ने स्टोरीज में डाल के ये क्लियर कर दिया था कि दोनों ही यहाँ पे अहमदाबाद जा रहे हैं, मतलब दोनों की टीम जो थी वो यहाँ पे अहमदाबाद के लिए निकल चुकी है। एंड आज के दिन पटना पायरेट्स की टीम ने भी स्टोरी डाल के कंफर्म कर दिया है कि पटना पायरेट्स की पूरी टीम अहमदाबाद पहुंच चुकी है अहमदाबाद लेग के लिए। दूसरे अपडेट की बात करते हैं तो दूसरा अपडेट Joginder Narwal के रिगार्डिंग निकल के आ रहा है। Joginder Narwal वापस आ चुके हैं pro kabaddi लीग में। कैसे वापस आ चुके हैं? एज अ कोच यहाँ पे Joginder Narwal इस बार pro kabaddi season 10 में देखने को मिल जाएंगे। दबंग दिल्ली के जो असिस्टेंट कोच थे पहले अजय ठाकुर थे, लेकिन पर्सनल रीजन के कारण उन्होंने कुछ ही दिन पहले कंफर्म कर दिया कि वो यहाँ पे इस बार pro kabaddi में देखने को नहीं मिलेंगे as a assistant coach of Dabang Delhi. And Dabang Delhi की टीम ने नया असिस्टेंट कोच अनाउंस कर दिया है जो यहाँ पे Joginder Narwal है। उम्मीद यही था कि इनको ही लाया जाएगा एंड वैसा ही हुआ। कल के दिन दबंग दिल्ली की टीम ने ऑफिशियल अनाउंस कर दिया कि Joginder Narwal हमारे नई असिस्टेंट कोच है। अच्छा लग रहा है कि वो वापस pro kabaddi में आ चुके हैं। उम्मीद करते कि अच्छे तरीके से अपना ड्यूटी निभाए। तीसरे अपडेट की बात करते हैं तो tamil thalaivas की टीम ने तीन कप्तान अनाउंस किया है pro kabaddi season 10 के लिए। आखिर मैटर क्या है मैं आपको शुरुआत से समझाता हूं। सबसे पहले tamil thalaivas की टीम ने कल के दिन सागर राठी को अनाउंस कर दिया as a captain of Tamil Thalaivas, जो उम्मीद किए थे। मुझे लगता था कि अजिंक्य पवार एंड सागर राठी में से कोई एक कप्तान होगा। जब पवन सहरावत को कप्तान बनाया गया तो जब वो इंजर्ड हो गए, रूल आउट हो गए पूरे सीजन से, तो उनकी जगह पे सागर राठी कप्तान हुए। लेकिन जब प्लेऑफ का बारी आया तो उसमें सागर राठी इंजर्ड हो गए एंड उनकी जगह पे अजिंक्य पवार ने कप्तानी का जिम्मेदारी उठाया एंड उनके कैप्टेंसी के अंडर tamil thalaivas की टीम ने बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था। लेकिन मुझे लगता है कि सागर राठी ज़्यादा एक्सपीरियंस प्लेयर है, जिसके कारण इन पे गया है एंड अजिंक्य पवार को पूरी तरह फ्रीली दिया जाएगा कि आप अपने नेचुरल गेम खेलिए, जिसके कारण मुझे लगता है कि सागर राठी को कप्तान बनाया है। प्रॉब्लम यहाँ क्रिएट नहीं होता है, प्रॉब्लम यहाँ क्रिएट होता है कि tamil thalaivas की टीम ने दो वाइस कप्तान अनाउंस कर दिया। सबसे पहले तो अजिंक्य पवार को कप्तान अनाउंस किया, वहां तक सब ठीक था, लेकिन कुछ घंटों बाद एक और पोस्ट यहाँ पे tamil thalaivas की टीम ने किया, जहां पे एक और कप्तान अनाउंस हुआ जो यहाँ पे साहिल गुलिया है। अब बहुत सारे जन सोच रहे थे कि क्या हो गया, दो वाइस कप्तान कैसे अनाउंस हो गया, तो आप एक तरीके से मान सकते हो कि इनका बैकअप कह सकते हो। अगर अजिंक्य पवार अच्छा नहीं खेलते तो इनके जगह पे इनको वाइस कप्तान बना दिया जाएगा, या फिर मुझे लगे कुछ घंटे बाद बाकी के जो छह प्लेयर्स है उनको भी वाइस कप्तान अनाउंस कर दिया जाएगा। बिकॉज हर एक टीम कबड्डी में हर एक प्लेयर कप्तान वाइस कप्तान होता है, जिसके कारण मुझे लगता है कि मेन कैप्टन का रोल है, वाइस कैप्टन सभी है। बिकॉज जो प्लेयर आउट होते बेंच पे बैठ जाते तो उन्हीं को कप्तानी निभाना पड़ता है। तो मुझे लगता है कि ज़्यादा मैटर नहीं करता है। मेन जो है वो यहाँ पे कैप्टन पे, जो यहाँ पे सागर राठी है, वाइस कप्तान कितने भी टीम अनाउंस करे वो ज़्यादा दिक्कत नहीं देता है। अब जैसे कि pro kabaddi के कुछ बड़े अपडेट्स निकल के आ रहे डेली कुछ ना कुछ, वैसे ही अगर आपको आईपीएल के हर एक अपडेट सबसे पहले जानना है तो आप Cricketgully Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। Cricketgully Telegram चैनल पे आपको IPL Auction के हर एक अपडेट सबसे पहले देखने को मिल जाएगा। ना ही सिर्फ IPL Auction, क्रिकेट के भी जो भी अपडेट्स आते हैं उसमें कवर किया जा रहा है। आईपीएल रिटेंशन के जितने भी न्यूज़ थे सबसे पहले आपको उसी में देखने को मिला था। तो जो भी इंटरेस्टेड है आप Cricketgully Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे देने वाला हूं, नहीं तो टेलीग्राम पर जाके आप at the rate cricket gully search करके ज्वाइन कर सकते हो। आईपीएल के ऑक्शन के हर एक अपडेट आपको क्रिकेट गली पे देखने को मिल जाएगा। चौथे अपडेट की बात करते हैं तो कुछ टीमों ने कप्तान भी अनाउंस कर दिया है। सबसे पहले बात की जाए पटना पायरेट्स की, तो पटना पायरेट्स की टीम ने कप्तान अनाउंस कर दिया है, जो यहाँ पे नीरज कुमार है। वो मैंने आपको बहुत ही पहले बता दिया था कि नीरज कुमार ही कप्तान होने वाले पटना पायरेट्स के। एंड u mumba की बात की जाए तो u mumba के कप्तान एंड जो नया जर्सी है वो यहाँ पे u mumba की टीम आज अनाउंस करने वाली एक इवेंट है। दोपहर के साढ़े तीन बजे शायद से इवेंट स्टार्ट होगा। इंस्टाग्राम लाइव या फिर आप फेसबुक पे चेक कर सकते हो, जिसमें विकी कौशल शायद से जर्सी अनवील करने वाले। अब जो भी है आप दोपहर के साढ़े तीन बजे u mumba के सोशल मीडिया पे चेक कर सकते हो। वैसे तो मुझे जर्सी मिल चुका है, लेकिन मैं वीडियो में शो नहीं कर सकता हूँ, मे बी u mumba की टीम ऑफेंड हो जाए, लेकिन जो जर्सी है वो आपको दोपहर को देखने को मिल जाएगा। कप्तान की बात की जाए तो मुझे लगता है कि सुरेंद्र सिंह को ही कप्तान बनाया जाएगा एंड महेंद्र सिंह वाइस कप्तान हो सकते हैं। अब जो भी है वो आपको साढ़े तीन बजे देखने को मिल जाएगा। पांचवें अपडेट की बात की जाए तो जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम ने नया किट अनाउंस कर दिया है pro kabaddi season 10 के लिए। आप अपने स्क्रीन पे जयपुर पिंक पैंथर्स का नया किट देख सकते हो, जो यहाँ पे PKL Season 10 के लिए रहने वाला है। ज़्यादा कुछ चेंज नहीं है, मेन पिंकी कलर का थीम है, बस थोड़े से यहाँ पे डिजाइन चेंज हुआ है। अदरवाइज देखा जाए तो ये वाला जर्सी भी अच्छा है, मुझे पिछला वाला ज़्यादा बेटर लगा था। अब आपको ये वाला किट बढ़िया लगा या फिर सीजन 9 का बढ़िया था, आप अपनी राय कमेंट्स करके बता सकते हो। एंड और भी अपडेट्स है, लेकिन ये कुछ पांच बड़े अपडेट्स है जो मैंने आपको बता दिया है। एंड अभी फिलहाल के लिए पहला मैच जो यहाँ पे Telugu Titans and Gujarat Giants के बीच में खेला जाएगा। उस मैच में दोनों ही टीम्स की क्या स्टार्टिंग सेवन होने वाले, कौन है सब्स्टिट्यूट प्लेयर्स, वो वाला वीडियो नहीं देखा था आप लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। एंड मैच नंबर टू पे भी वीडियो आ चुका है जिसमें up yoddhas and u Mumba के बारे में हमने बात किया है, वो वाला वीडियो देखने के लिए आप राइट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.